वेल्कम तू माई यूट्यूब चैनल क्रेशन्स वाइबविता आज हम इस टॉपिक पर डिस्कुशन करने वाले हैं वह है ओईली स्किन जैसे कि आप सब जानते हैं कि ऑईली स्किन बहुत अच्छी स्किन मानी जाती है क्योंकि उसमें एजिंग साइंस जो होते हैं पाइन लाइन रिंकल्स वह बहुत लेट आती हैं सम्टाइम्स यह कुछ प्राबलम करती है जैसे कि एक्ने अगरा की इशू हो जाते हैं लोगों को बट ऑल लोग पर यह स्किन काफी अच्छी मानी जाती है आज मैं आपको कुछ ऐसे बताने वाली हूं जो ऑईली स्किन के ब करेंसपूल ही होगा कρब और मैं में खूए हाबग enabling उसको उनुछ रिचक करने की जरूरत होती है उसको क्रेश जरूरत में होती है तो ऑफने शीन वालों को अपने लिए हमेशा gel product यूज़ करना चाहिए चाहिए आप मुश्राइजर यूज़ कर रहे हैं आपने लिए या कुछ भी ऐसा product यूज़ लेते हैं अगर जैल टाइप पे जाएंगे तो वह हमेशा आपके लिए बेनिफिशल रहेगा और आपको अच्छे रिजर्स तेंगे अगर आप कोई भी ऑईली मुश्राइजर यूज़ करते हैं तो वह आपको चिप चिपनेस तो देगा ही और साथ में स्टिकी पन के साथ पिमपल्स भी क्रेट कर देता है कभी-कभी अब मैं आपको एक प्रड़क्ट बताने वाली हूं जो कि लॉर्यल ब्रेंड का है यह है लॉर्यल का हाइड्रशाइन यह आपकी स्किन को सिर्फ हाइड्रेट करता है इसमें ऐसा नहीं है कि आपको कुछ शा है कि आपको नीड नहीं है तो जब भी आपको सब विंटर में जैसे आप लोग मुष्टराइजर यूज़ कर सकते हैं कोई भी अच्छे ब्रेंड का बट ऐल फ्री और समबर में भी आपको हाइड्रेशन की जरूर तो है क्योंकि हम पाहर निकलते हैं तो वैदर और यह वा अच्छी आपकी फेस जो ओवर शाइन होता है वाली स्किन वाले हमेशा शाइनी रहते हैं जैसे कि आप मेरा देख सकते हैं वारेट पे मैंने कोई भी मेकप अपलाई नहीं किया बट उसके बाद भी मेरा फेस बहुत शाइन कर रहा है तो समड़ाइफ मैं भी ये चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए आगे भी ऐसी इंफोर्मेटिव वीडियो आपके लिए मैं अपलोड करती रहूंगी तो सी यू दैन प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल अभी ताव